जितने भी विद्यार्थी बिहार बोर्ड से मैट्रिक पास प्रोत्साहन राशि 2023 के लिए आपका ऑनलाइन आवेदन कर दिए हैं तो समझेंगे कि अगर आपका स्टेटस इन प्रोसेस आ रहा है, फिर भी यहाँ पे देखिए सभी विद्यार्थी ने अपने आप यहाँ पे फाइनलाइज्ड एप्लीकेशन फॉर्म कर दिया, बट यहाँ पे देखिए अभी भी ग्रीन टिक नहीं है। जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं दो जगह पर यहाँ पे ग्रीन टिक है, बट यहाँ पे नीचे की तरफ देखेंगे तो तीसरे नंबर पे ग्रीन टिक नहीं लगा है। और बिहार बोर्ड की तरफ से यहाँ पे देखिए मैं एक और आपको दिखा दे रहा हूँ कि यहाँ पे देखेंगे तो मुख्यमंत्री बालक बालिका माध्यमिक प्रोत्साहन योजना 2023 के लिए रेडी फॉर पेमेंट का student list जारी कर दिया गया, अर्थात कि इतना स्टूडेंट का जो है आपका पेमेंट रेडी कर दिया गया है, जल्द ही उनके खाते में इनके अंदर में भेज दिया जाएगा। यहाँ पे देखिए अब यहाँ पे समस्या क्या आ रहा है कि आपका एप्लीकेशन जो इस तरह फाइनलाइज्ड हुआ है कि नहीं, क्योंकि यहाँ पे ग्रीन टिक नहीं है। और दूसरा समस्या यह है कि अभी तक आपने यहाँ पे आईएफएससी कोड, अपना अकाउंट नंबर, बैंक डिटेल आपका अभी खाली दिखा रहा है, अभी आपने इसको नहीं भरा तो किस खाते में आपका पैसा आएगा। तो आइए एक एक आपके सभी समस्या को बिल्कुल विस्तार से समझते हैं। सभी काम आपको भी अपने मोबाइल फोन से अपना फॉर्म पूरा चेक कर लेना है कि आपका भी उस तरह टिक लगा है कि नहीं। तो इसके लिए क्या करना है, आपको अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन कीजिए और गूगल सर्च बॉक्स में आइए और इस चैनल का नाम इस तरह A r carrier point जो स्पेलिंग लिखा हुआ भी आ रहा होगा, इसी तरह इस चैनल का नाम सही सही टाइप करके सर्च कीजिएगा, आपके सामने सर्च रिजल्ट आ जाएगा। यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर शो होगा आप में A R carrier point dot com website. Simple सा आपको इस वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह वेबसाइट ओपन हो जाएगा। यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन कीजिएगा और स्कॉलरशिप वाले सेक्शन में आइएगा तो सबसे ऊपर मिल जाएगा बिहार बोर्ड मैट्रिक पास प्रोत्साहन राशि 2023। सिंपल सा आपको इस पे क्लिक करना है। जो जो समस्या आ रहा है मैं एक एक समस्या का आपका समाधान इस वीडियो में देने का प्रयास कर रहा हूं, ध्यान से अंत तक देखिएगा। यहाँ पे पहुंचेंगे, सबसे पहला काम अपने को क्या करना है तो यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे की तरफ सभी जानकारी आप पढ़ भी सकते हैं अपने सुविधा अनुसार। यहाँ पे आइएगा नीचे की तरफ, तो सबसे पहला काम अगर अभी तक आप अप्लाई नहीं किए हैं तो आपको अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना है। ठीक है, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन वाला बटन है, इस पे क्लिक करके आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है। मान लीजिए आप अपना रजिस्ट्रेशन कर दिए तो उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे व्यू एप्लीकेशन स्टेटस है, सिंपल सा आपको इस व्यू एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करना है। आपके सामने इस तरह एप्लीकेशन स्टेटस वाला पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर टाइप करना है और अपना सर्च बटन पे आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप क्लिक करेंगे देखिए आपके सामने आपका पूरा रजिस्ट्रेशन अगर आप किए होंगे तो इस तरह डिटेल ओपन हो जाएगा। अगर रजिस्ट्रेशन नहीं किए तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो दे दूंगा, उस तरह देख देख कर रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। अब यहाँ पे समस्या मान लीजिए इसमें कुछ भी आपका यहाँ पे मिसमैच्ड है तो समझिए यहाँ पे जो भी आपका मिसमैच कर रहा है तो आपका आधार कार्ड के गलती की वजह से आपका मिसमैच कर रहा है, तो यहाँ पे आपको आधार कार्ड सुधार कराना पड़ेगा। अगर मान लीजिए यहाँ पे आपका कुछ भी गलती हो रहा है, यहाँ पे देखिए जो यहाँ पे मैं दिखा रहा हूं कि सेंट फॉर अकाउंट वेरिफिकेशन है, इसमें मान लीजिए रिजेक्टेड वगैरह हुआ है तो आप मैं जान आप जानते हैं मैं कितना बार बता चुका हूं आपको, इसके लिए आपका अपना अकाउंट जो है सीडेड कराना होगा।
अब एक छात्र का मैं स्टेटस आपको चेक करके दिखा दे रहा हूं। अब अगर मान लीजिए आपका स्टेटस इस तरह शो कर रहा है, आपका सभी चीज वेरीफाइड है, फिर भी आप में यूजर आईडी पासवर्ड नहीं भेजा गया, आपका सभी चीज सही है, तब आपको क्या करना है, तब आपको फिर से A R carrier point dot com website पे आना है और यहां पे है गेट यूजर आईडी पासवर्ड और यहां पे क्लिक here बना है, सिंपल सा आपको इस क्लिक here पे क्लिक कर देना है। और यहां पे क्लिक करके सबसे ऊपर जो है आपको अपना मैट्रिक वाला रजिस्ट्रेशन नंबर और यहाँ पे जो भी आवेदन करते समय आप मतलब कि ये फॉर्म भरे थे उसमें जो भी मोबाइल नंबर दिए थे उसको भरकर यहाँ पे सेंड बटन है, इस सेंड बटन पे क्लिक कीजिएगा, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे तुरंत आईडी पासवर्ड भेज दिया जाएगा। कब? जब आपका एप्लीकेशन स्टेटस इस तरह सभी चीज ग्रीन हो गया है तब। ध्यान से समझेंगे, स्टेप वन क्या है, आपको रजिस्ट्रेशन करना है। स्टेप टू क्या है, आपको एप्लीकेशन स्टेटस चेक करना है। अगर सभी चीज कोई भी कैटेगरी वगैरह मिसमैच है, जैसे मान लीजिए काफी विद्यार्थियों का जाति वगैरह मिसमैच कर गया है, तो यहाँ पे देखिए कैटेगरी मिसमैच है, तो आपके लिए यहाँ पे एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स और कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ से आप अपलोड कर सकते हैं। क्लिक वगैरह जिनका भी कैटेगरी मिसमैच किया ना, तो उनके लिए यहाँ पे लिंक आया है कि यहाँ पे देखिए लिख रहा है अपना जाति अपडेट करने के लिए सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स अपलोड करें। मान लीजिए आपका कैटेगरी मिसमैच है तो इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर उसी तरह मोबाइल नंबर करके वेरीफाई करके और अपना जो भी आप जाति सर्टिफिकेट बनवाएंगे वो अपलोड करेंगे तो आपका वो सुधार हो जाएगा। उसके बाद मान लीजिए मैंने जैसे बताया वैसे गेट यूजर आईडी पासवर्ड पे क्लिक करके आप यूजर आईडी पासवर्ड प्राप्त कर लेंगे। तब यहाँ पे उसी यूजर आईडी पासवर्ड से यहाँ पे जो लॉगिन बटन बना है, सिंपल सा इस पे लॉगिन करके आपको आगे का फॉर्म भर लेना है। फॉर्म पूरा सही से भरिएगा, कैसे फॉर्म भरना है पूरा मैं एक छात्र का पीछे फॉर्म भर के सिखा चुका हूं, मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा या क्लास ये वीडियो अंत होगा तब, तो वहां से आप यहाँ पे यूजर आईडी पासवर्ड भर के एक कैप्चा वगैरह लॉगिन करके अपना जो है आगे का फॉर्म सही सही सबमिट कर लीजिएगा। अब समस्या क्या आ रहा है कि काफी विद्यार्थी हैं जो फॉर्म सबमिट कर लिए हैं, ठीक है, पूरा फॉर्म सबमिट कर लिए हैं, उनका जो लॉगिन करके आप देख रहे हैं जरूर अपना भी चेक कर लीजिएगा। तो चलिए मैं एक छात्र का यहाँ पे लॉगिन करके दिखा दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पे इस तरह जैसे लॉगिन किया है, यहाँ पे नीचे की तरफ थोड़ा सा बढ़ते हैं तो उनका यहाँ पे फाइनलाइज्ड एप्लीकेशन फॉर्म है ना, तो इस पे टिक नहीं लगाए, जबकि आपने अपना फॉर्म फाइनलाइज्ड कर दिया है। और यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर वगैरह शो नहीं होगा, अगर यहाँ पे क्लिक करें तो आपका प्रिंट आउट भी नहीं निकल रहा है। यहाँ पे क्लिक करके आगे की तरफ आप फॉर्म भरे तभी नहीं खुल रहा है। जैसे यहाँ पे आपको क्लियर समझना है कि यहाँ पे टिक भले आपका लगा है या नहीं लगा है, लेकिन अगर आपने फॉर्म फाइनलाइज्ड कर दिया तो आपका फॉर्म फाइनलाइज्ड हो चुका है। अब यहाँ पे मूल प्रश्न है कि किस अकाउंट नंबर में पैसा भेजा जाएगा। यहाँ पे IFSC code, account number, bank name है, है ही नहीं। तो इसको समझने के लिए आपको एक बात ध्यान से समझिएगा कि जब आप अपना यहाँ से रजिस्ट्रेशन किए थे, ठीक है, तो उस समय आप जानते हैं जब आप रजिस्ट्रेशन किए थे तो आप देखिए अपना अकाउंट नंबर भरे नहीं थे, फिर भी शिक्षा विभाग को कैसे पता चल गया कि आपका अकाउंट आधार कार्ड से सीडेड नहीं है, क्योंकि वो आधार नंबर से आपका चेक कर रहा है कि जो भी अकाउंट आपका आधार नंबर से जुड़ा है, सीडेड है, उसी में आपका मतलब कि खाता, उसी खाते में आपका पैसा भेजा जाएगा। तो ये आपको क्लियर समझना है। ऐसे आगे हो सकता है जिनके भी खाते में त्रुटि रहता है उनको यहां पे वेरीफाई करने का मौका दिया जाता है कि आगे फिर आएगा कि अपना bank account number, IFSC code और अकाउंट नंबर भर के अप्रूवल पर पेमेंट करेंगे तब आपके खाते में पैसा, और जिनका सभी चीज सही होगा ना उनका सीधे उनके खाते में पैसा भेज दिया जाएगा। अब प्रश्न है कि कब तक पैसा आएगा, तो इसके लिए देखिए रेडी फॉर पेमेंट का यहाँ पे लिस्ट जारी किया। अगर इसमें आपके खाते, अगर इस लिस्ट में आपका नाम है, यहाँ पे देख लीजिएगा A r carrier point dot com website पे आएंगे तो, तो यहाँ पे अगर लिस्ट ऑफ Student ready for payment, अर्थात कि वैसे स्टूडेंट का लिस्ट जिनका पेमेंट रेडी हो चुका है, कुछ दिन में उनके खाते में आ जाएगा। तो अगर इस लिस्ट में आपका नाम है और वहां पे सभी जानकारी आपका सही शो कर रहा है, यहाँ पे स्टेटस चेक करने पे इन प्रोसेस बता रहा है, तो चंद दिनों में आपके खाते में पैसा भेज दिया जाएगा। तो list of student ready for payment में नाम देखने के लिए आपको क्या करना है, A R career point dot com website के इस लिंक वाले सेक्शन में जहां सभी काम कर रहे थे वहीं पर यहाँ पे मिल जाएगा list of student ready for payment. यहाँ पे क्लिक here है, सिंपल सा आपने को इस क्लिक here पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए 2023 के लिए यहाँ पे आपका list of student ready for payment का यहाँ पे खुल जाएगा। यहाँ से सबसे ऊपर अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कीजिएगा, जिस भी डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत आपका विद्यालय आता होगा। उसके बाद यहाँ पे कॉलेज वाले ऑप्शन में सभी आपका स्कूल वगैरह का ऑप्शन आ जाएगा। आप मेल है या फीमेल है जो भी है यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे रेडी फॉर पेमेंट उसी तरह रहने दीजिएगा। यहाँ पे सीधे आप सर्च बटन पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने सर्च बटन पे क्लिक किया, यहाँ पे तो आपकी स्कूल में जो भी मैं सेलेक्ट किया हूं उसमें जितने विद्यार्थियों का ready for payment ready for payment show कर रहा है तो आपके खाते में आपका पैसा यहाँ पे इन सभी छात्र छात्राओं के खाते में पैसा भेज दिया जाएगा जल्दी। अब समझिए इनका भी बैंक अकाउंट अपडेट नहीं हुआ है, फिर भी क्यों, क्योंकि आधार कार्ड से वो सभी चीज उठा लिया है, जो भी आपका आधार कार्ड से सीडेड है उसी में पैसा आएगा। अब मान लीजिए इतना स्कूल के लिस्ट में आप कैसे खोजते रहेंगे कि आपका नाम है कि नहीं, तो इतना आप नहीं करना चाहते तो सीधे यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर का कॉलम है, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर भरिएगा और यहाँ पे व्यू बटन है, इस पे क्लिक कर दीजिएगा। ठीक है, ये ऊपर वाला नहीं सेलेक्ट करना है। मान लीजिए मैं बैक आकर फिर से मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कि यहाँ पे देखिए list of student ready for payment है, यहाँ पे क्लिक here है। सिंपल सामने इस क्लिक here पे क्लिक किया और यहाँ पे अपने को मान लीजिए डिस्ट्रिक्ट कॉलेज ये सभी नहीं देखना है पूरा लिस्ट, तो सीधे यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर है, इसमें आपको रजिस्ट्रेशन नंबर अपना इस तरह टाइप करना है और यहाँ पे व्यू बटन पे क्लिक कर देना। जैसे देखिए मैं एक छात्र का यहाँ पे टाइप किया तो यहाँ पे देखिए इसका भी नाम है, तो यहाँ पे रेडी फॉर पेमेंट आ गया। और किसी भी प्रकार की समस्या है तो यहाँ पे क्लिक करके अपने समस्या का भी आप रिपोर्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे देख रहे हैं ना ध्यान से, रेडी फॉर पेमेंट का इस छात्र का आ गया। तो ऐसे आप देख सकते हैं, अगर आप इस लिस्ट में नाम होगा आपका रेडी फॉर पेमेंट में तो जल्द ही आपके खाते में पैसा भेज दिया जाएगा। तो इस तरह आपने देखा कि बिहार बोर्ड की तरफ से रेडी फॉर पेमेंट का भी लिस्ट जारी कर दिया गया है, अर्थात कि अब चंद दिनों में आपके खाते में पैसा आ जाएगा। लेकिन आपको इसके लिए क्या करना है कि जो जो काम मैं बताया हूं वैसे आप चेक आपको कर लेना है। और रेडी फॉर पेमेंट का जो student list आया है उसमें यहां से आकर अपना नाम देख लीजिएगा कि आपका नाम है कि नहीं। जानकारी A R career point dot com website की इसके स्कॉलरशिप वाले सेक्शन की पोस्ट आकर सभी काम कर लीजिए। फिर जो रेडी फॉर पेमेंट स्टूडेंट का लिस्ट आया है उसमें अपना नाम देखकर जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि उसमें आपका नाम है कि नहीं। और कोई आप में समस्या है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगले वीडियो में मिलेंगे तो उस समस्या का समाधान जानने का प्रयास करेंगे। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।